जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे वीडियो में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। कई बार ऐसा होता है कि हम दीपक जलाने में लेट हो जाते हैं, जिस कारण से हम रात में दीपक जलाते हैं। मगर दीपक जलाने के अपने कुछ नियम हैं। आइए जानते हैं कि आखिर दीपक जलाते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और कब दीपक नहीं जलाना चाहिए। दीपक जलाने का सही समय हमारे धर्म में संध्या का समय होता है। संध्या आरती के दौरान ही दीपक लगाया जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि दीपक रात के समय में जलता है। इसे शैतानी शक्ति से भी जोड़कर देखा जाता है। दिया जलाने से न सिर्फ अंधकार दूर होता है, बल्कि नकारात्मकता भी दूर होती है। पूजा पाठ के दौरान दिया जलाना और भी श्रेष्ठ होता है। ऐसा कहा जाता है कि दीप जलाने से देवता प्रसन्न होते हैं, अपनी कृपा घर परिवार पर बनाए रखते हैं। इसलिए दीपक जलाने के भी कुछ नियम हैं। क्या है वे नियम, इस बारे में बताएंगे। घर में पूजा पाठ के अलावा नियमित रूप से सुबह और शाम के समय दीपक जलाया जाता है। इसके बारे में शास्त्रों में भी जानकारी दी गई है। संध्याकाल के समय दीपक जलाते हुए अक्सर लोग गलती कर देते हैं। अनजाने में दीपक को ज्यादातर लोग रात में जलाते हैं। आइए जानते हैं कि दीपक कब जलाना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार दो तरह की पूजा होती है, एक सात्विक और दूसरी तांत्रिक। सात्विक पूजा साधारण लोग करते हैं, वहीं तांत्रिक पूजा तंत्र मंत्र करने वाले तांत्रिक या अघोरी करते हैं। सात्विक पूजा का समय सुबह ब्रह्मा मुहूर्त से सूर्यास्त तक का होता है। सूर्यास्त के बाद तांत्रिक पूजा का समय शुरू होता है। सूर्यास्त के बाद देवी देवता विश्राम करते हैं। कब जलाना चाहिए दीपक? दीपक हमेशा उस समय जलाना चाहिए जब भगवान जाग रहे हों। सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त के बीच में ही अपने घर या फिर मंदिर में दीपक जलाना चाहिए। सुबह पूजा के समय दीपक जलाना चाहिए और फिर संध्याकाल की आरती के लिए दिया जलाना चाहिए। रात में दीपक नहीं जलाना चाहिए। कब नहीं जलाएं दीपक? शाम के समय दीपक तब जलाना चाहिए जब सूर्यास्त हो रहा हो। सूर्यास्त के बाद दीपक जलाना तांत्रिक क्रिया में आता है। ऐसा करने से कोई लाभ नहीं मिलता है। दीपक हमेशा सही समय पर जलाना चाहिए। रात में दीपक जलाने का अर्थ होता है भगवान की नींद में बाधा डालना। डॉट माता लक्ष्मी की कृपा।
शाम के समय मुख्य द्वार पर दिया जलाने को माँ लक्ष्मी के आगमन से जोड़कर देखा जाता है। इस समय को माता लक्ष्मी के घर आने का समय कहा जाता है। इसीलिए घर की चौखट पर शाम के समय बैठने की मनाही होती है। वहीं शाम के समय दिया जलाने पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और खुश मन से घर में प्रवेश करती हैं। नकारात्मक ऊर्जा को रखे बाहर। मान्यतानुसार घर के मुख्यद्वार पर दिया जलाने पर नकारात्मक ऊर्जा को घर से बाहर रखा जा सकता है। शाम के समय घर के आसपास नकारात्मकता मंडरा सकती है, जिससे छुटकारा पाने के लिए दीपक जलाना शुभ होता है। इस स्थान पर जलाए दिया। वास्तु के अनुसार घर के मुख्यद्वार पर दाहिनी ओर दिया जलाया जाना शुभ होता है। जब आप घर से बाहर निकले तो दिया दाहिनी तरफ होना चाहिए। इसके अतिरिक्त मुख्य द्वार पर सरसों के तेल का या फिर घी का दीपक जलाना चाहिए। दोनों ही तरह के दिए को घर के बाहर जलाना शुभ होता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आप पश्चिम दिशा में दिया ना जलाकर रखें। किस समय जलाए दिया? दिया जलाने का सबसे उचित समय शाम पाँच बजे से आठ बजे के बीच माना जाता है। इस समयावधि में दिया जलाना शुभ माना जाता है। दीपक की ज्योति को उत्तर या पूर्व दिशा की तरफ रखें।